धार में शनिवार और रविवार के लॉकडाउन का कलेक्टर आलोक कुमार सिंह एवं पुलिस अधीक्षक आदित्य प्रताप सिंह के संयुक्त अमले द्वारा नगर के विभिन्न चौराहों पर लॉकडाउन का सख्ती से पालन कराया गया। वहीं बिना मास्क वाले और लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले 109 लोगों पर चालानी कार्रवाई कर अठारह हजार डेढ़ सौ रुपये जुर्माना वसूला गया। अभी तक लॉकडाउन का उल्लंघन करने वाले धार तहसील में 817 लोगों पर एक लाख चौबीस हजार दो सौ रुपये का जुर्माना वसूला गया। वहीं नागपंचमी पर नागचंद्रेश्वर का मेला जो लालबाग परिसर में लगता था, जहां पर हजारों लोग नाग देवता की पूजा अर्चना करने के लिए परिवार सहित मेले में आते थे, लेकिन इस कोरोना महामारी के कारण पूरा लालबाग और आसपास का एरिया सुनसान रहा। वहीं शाम के कोरोना बुलेटिन में धार जिले में अभी तक 344 कोरोना के केस हो चुके हैं व एक्टिव केस 106 रह गए हैं। बाकी लोग स्वस्थ होकर घर जा चुके हैं। वहीं कोविड संक्रमित मरीजों का धार सहित जिले के विभिन्न अस्पतालों में इलाज चल रहा है।